और कैथल में जींद से कांग्रेस के उम्मीदवार रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कार्यकर्ताओं की मीटिंग ली और कार्यकर्ताओं से मिलकर जींद उपचुनाव के लिए रणनीति बनाई। रणदीप सुरजेवाला ने अभय चौटाला और जेजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि ये दोनों आपस में माल की लूट की लड़ाई लड़ रहे हैं। ये सरकार बनाने के लिए नहीं लड़ रहे, क्योंकि जेजेपी एक नई पार्टी और उसका एक भी विधायक नहीं है। वहीं उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि जींद उपचुनाव में कांग्रेस की जीत के बाद खट्टर सरकार की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। साथ ही रामबिलास शर्मा के कांटा निकलने के बयान पर सुरजेवाला ने प्रतिक्रिया दी है।
जींद का उपचुनाव Haryana की खट्टर सरकार की उल्टी गिनती शुरू कर देगा। जींद उपचुनाव जैसे ही कांग्रेस जीतेगी, खट्टर सरकार 90 दिन के अंदर गिर जाएगी और कांग्रेस पार्टी सरकार बनाएगी जनता के आशीर्वाद से। आदरणीय पंडित जी रामविलास जी का मैं बहुत सम्मान करता हूं। मुझे लगता है पंडित जी को से स्लिप ऑफ टंग हो गया, शब्दों की मर्यादा का उन्हें ख्याल रखना चाहिए। ये तो रामविलास शर्मा जी को पीड़ा होनी चाहिए कि वो सबसे सीनियर थे, फिर भी उन्हें अपमानित करके उन्हें एक छोटा सा कैबिनेट मिनिस्टर बना के साइडलाइन कर रखा है।